वैसे दोस्तों आप लोगों को ये फ़ोटो देख के क्या लग रहा है, मैंने आज क्या बनाया है? केक बनाया है या शायद नहीं, या शायद हाँ, केक के जैसा ही है मगर केक नहीं है। तो यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ पे 1 केजी दही को देखिए मलमल के कपड़े में ऐसे स्ट्रेनर में ऐड करके रख दिया था पूरे रात के लिए फ्रिज में डाल के, ताकि इसका जो एक्सेस पानी है वो निकल जाए। और देखिए हमारा दही है कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, इतना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है कि हम इसे फेंट भी नहीं पा रहे हैं, तो ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 टिन भर के कंडेंस्ड मिल्क। मैंने यहाँ पे 1 केजी दही के लिए 200 ग्राम कंडेंस्ड मिल्क का इस्तेमाल किया है। इसके बाद हम ले लेंगे यहाँ पे आम जो अच्छे मीठे वाले हो। उसके बाद हमें इसे मिक्सचर में ऐड करना है और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेना है, बिल्कुल स्मूथ सा। वैसे अभी तक आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। अब इसके बाद इस पेस्ट को हम इस मिक्सचर में ऐड करेंगे और जितना ज़ोर आपके बॉडी में है ना उतने ज़ोर से आप इसे फेंटें, ताकि देखिए इसका कलर भी लाइट हो जाए और सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाए। अब लास्ट में इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर, इससे बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे केक टिन ले लिया है और उसमें एक बटर पेपर लगा लिया है। अगर आपके पास केक टिन ना हो, आपके पास जो भी स्टील की टिफिन बॉक्स हो आप वो ले लें। उसके बाद मैंने इस मिक्सचर को इसमें डाल लिया है, अच्छे तरीके से स्मूथ कर लिया है और इसे हम एक एल्यूमिनियम फॉइल से ढक देंगे। अगर आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल ना हो तो अगर आपने टिफ़िन लिया है, टिफ़िन का ढक्कन लगा दे। अब इस मिक्सचर को हमें स्टीम करना है दोस्तों, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा पानी उबाल लिया है, उसमें रखा है मैंने एक स्टैंड और उसके ऊपर रखेंगे हम इस मोल्ड को और ढक्कन बंद करके बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे 25 से 30 मिनट तक आराम से पकने देंगे। 25 से 30 मिनट के बाद मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया था और आधा घंटा इसे वैसे ही छोड़ दिया था। देखिए आधा घंटा के बाद ये थोड़ा ठंडा हो गया है। मैं इसमें एक नाइफ़ ऐड करके देख रही हूँ और देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकला है। इसका मतलब है हमारा जो मिक्सचर है बहुत ही अच्छे तरीके से पक गया है। अब हम इसे ठंडा करेंगे और इसे फ्रिज में 1 से 2 घंटे तक के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। 1 से 2 घंटे का समय हो गया है और हमारा जो ये मिक्सचर है वो बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो गया है और ठंडा भी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसके साइड्स देखिए कैसे अपने आप ही अलग हो गए हैं। फिर भी मैं एक नाइफ़ को इसके चारों बगल एक बार घुमा दूंगी सेफ साइड में रहने के लिए और एक प्लेट में देखिए इस तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। अगर आपने मेरी रेसिपी को यहाँ तक देख लिया है दोस्तों और आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये हमारी Bhapa aam doi की रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। मैंने इसकी गार्निशिंग थोड़े से फ्रेश मैंगोस और पिस्ता के साथ किया है। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगती है दोस्तों, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। वैसे ये रेसिपी आजकल इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग है, तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही मज़े की लगती है।